नहीं, ये आंखों का धोखा नहीं है, ये एक्चुअली में री अपलोड नहीं है। तो क्या ऐसे मैं चैंपियंस ऑफ the world, मैं हूँ 3dxchetan एंड काफ़ी दिनों के साथ ऐसे माइक पे बात करने में अजीब सा लग रहा है, मतलब वो आदत से छूट गई ना बीच में। काफ़ी लोग सोच रहे होंगे ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ। टू बी ऑनेस्ट उतना बड़ा रीज़न है नहीं। हाँ बस ये है कि जो काम मैं कर रहा हूँ इस समय थ्री डी एनिमेशन का, उसमें मेरे को फुल फोकस होने का था, but because of social media, W W इन वजह से मैं नहीं कर पा रहा था। इसीलिए मैंने डिसाइड किया करो या मरो, बट यहाँ तो करना पड़ेगा यार, इसके बिना फ्यूचर नहीं बनेगा। तो इसीलिए मैंने डब्ल्यू डब्ल्यू ई, सोशल मीडिया हर चीज़ छोड़ दी थी लिटरली, सिर्फ थ्री डी कर रहा था मैं इतने टाइम से। और ऐसा नहीं है कि अभी छोड़ दिए, नहीं, अभी भी कंटिन्यू रहेगा। बट हाँ, जो वो मेरा एक अट्रैक्शन था ना सोशल मीडिया के लिए, वो अब हट चुका है। और यही चीज़ मैं चाहता था, मैं चाहता था कि सोशल मीडिया पर मैं लीन ना रहूँ। एंड इन कुछ दिनों में रियलाइज हुआ कि एक्चुअली में it was the baddest thing. मतलब भले ही वीडियो के लिए टॉपिक्स मिल जाते हैं सोशल मीडिया से, but in the end personally मेरे लिए बहुत ही बेकार एक्सपीरियंस था। मतलब इन कुछ दिनों में इतना जो मज़ा आया है, मतलब आप भी देखना कभी सोशल मीडिया छोड़ के सब ऐप्स को अनइंस्टॉल करके, it feels good. हो सकता है कि आप में से कई लोगों को पता चले कि एक्चुअली में आपके फैमिली में कितने मेंबर्स हैं, because काफ़ी लोग पूरे दिन ही सोशल मीडिया पे लगे रहते हैं, उन्हें पता ही नहीं होता कि घर में कौन कौन है। बढ़िया, इस बारे में मैं भाषण देने नहीं आया हूँ कोई। और रही बात फ्यूचर की, तो ऑब्वियसली वीडियोस तो मेरे को डालनी ही थी, बट उस टाइम पे मैं नहीं डालना चाहता। मैं नहीं चाहता कि एक भी चीज़ मैं कुछ अलग करूँ थ्री डी के अलावा। सो या I think अभी से वीडियो आने वाली है। एंड ऑल्सो इन कुछ दिनों में डब्ल्यू डब्ल्यू ई भी बहुत चेंज हो गई यार। मतलब चेंज तो क्या ही हुए, लोग तो चेंज नहीं हुए। मतलब मेरे दोस्त ने मुझे बताया कि सोशल मीडिया पे सिर्फ यही चल रहा था कि साशा बैंक्स और बियांका बेलेयर को मेन इवेंट में डालो रेसलमेनिया के। सो, मेरे हिसाब से भगवान भी यही चाहता था कि तुम फालतू के ट्रेंड का हिस्सा ना बनो, तुम ऐसी चीज़ विटनेस ना करो जिससे आंख का कैंसर हो जाए। इसीलिए मैंने सोशल मीडिया छोड़ दिया। क्या फालतू ट्रेंड है, Sasha versus Bianca WrestleMania main event. I know कि हो जाएगा, but that don't make sense to me. Charlotte versus Becky versus Ronda के टाइम पे वो वाइब थी उस टाइम पर, हाँ था कि हाँ भैया वुमेन्स को मेन इवेंट करना है। एंड जस्ट बिकॉज आपके पास टू नाइट्स है डजेंट मीन कि आप कुछ भी मेन इवेंट कर दोगे। सबसे ज़्यादा अनफेयर होगा मैकिंटायर और बेली के लिए। When it comes to women's division last year Bayley ने कैरी किया था, मैकिंटायर ने डब्ल्यू डब्ल्यू ई चैंपियनशिप कैरी की थी, and all of a sudden main event किसको मिलेगा? The boss को। खैर who cares. मतलब मेरे को तो सबसे ज़्यादा खुशी हुई जब मेरे को पता चला कि इस साल के हॉल ऑफ फेम में khali को भी इंडक्ट कर दिया है। ओए होए होए होए, मतलब फाइनली वो टाइम आ गया है कि khali दिखा दे कि वो लेजेंड है डब्ल्यू डब्ल्यू ई के, इंडिया की तरफ से ऑफ कोर्स। एंड मैं सही में शौक नहीं होऊंगा जब इस पर भी सोशल मीडिया पे, ओह तुमने इसको हॉल ऑफ फेम में नहीं डाला, तुमने khali को डाल दिया, ऐसा कैसे कर सकते हो डब्ल्यू डब्ल्यू ई, तुमसे अच्छी तो ओके, मैं दूसरी कंपनी का नाम ही भूल गया क्या था, बट जो भी है बी हैप्पी, khali इंडक्ट होने वाले हॉल ऑफ फेम में। एंड मेरा गेस ये है, मेरे को लगता है कि जो उन्हें इंडक्ट करेगा it could be Natalya, because most of the time हमने khali को नटालिया के साथ ही देखा है। But let's see. Also Logan Paul का भी मैंने सुना कि कुछ हो रहा है कि सैमी ज़ेन के जो शो होता है उस पर आने वाले हैं इस स्मैकडाउन में। वाओ, देखो मेरे को इतना पता है केविन ओवेंस और सैमी ज़ेन का मैच होने वाला है रेसलमेनिया में, बट अगर ये उसमें Logan Paul की भी कुछ स्टिपुलेशन डाल देंगे like special guest referee type मेरे को बड़ी खुशी होगी। Not that I am a big fan of Logan Paul but in the end he is a celebrity और डब्ल्यू में जब कोई नॉन रेसलर सेलिब्रिटी आता है, कुछ तो नंबर्स ड्रॉ करेगा ही। <laughs> मैं तो कहता हूँ केविन ओवेंस भी के को ले आए और फिर K S I and Logan Paul की यहाँ पे भी मैच शुरू हो जाए। बट उनके लिए लड़ेंगे कौन? केविन ओवेंस और Sami Zayn that would be wonderful और कल मैंने देखी थी फास्ट लेन जो कि सरप्राइजिंगली मेरे को पसंद आया। कंसिडर करे कि किस तरह से मैंने उस टाइम पे डब्ल्यू देखनी छोड़ दी थी बट फिर भी मतलब मैंने एक चीज़ नोटिस करी कि Roman Reigns and Daniel Bryan का जो प्रोमो था, वो मेरे को बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगा। क्यों? क्योंकि उसके पहले मैंने वो मैचेस नहीं देखे थे, या फिर उनके जो एक्चुअली में प्रोमो हुए थे स्मैकडाउन पे वो नहीं फॉलो किए थे। तो जब कल प्रोमो में वो दिखाया गया कि एक्चुअली में ये हुआ था लास्ट स्मैकडाउन में तो मज़ा ही आ गया। मतलब एक फील आ गई कि हाँ ये मैच अब धमाकेदार होने वाला है। बट हाँ काफ़ी अजीब लगा ये देख कर कि यार रोमन रेंस तो हील है एज भी हील बन गए और डैनियल ब्रायन भी हील। अबे क्या हो रहा है? बट सबसे बड़े हील तो मेरे हिसाब से फींड ही थे। मतलब रैंडी ऑर्टन ने सोचा था कि अकेले मैच मिलेगा अलेक्सा ब्लिस के साथ, लेकिन कहाँ? आ गए फींड ने बाजी मार दी और जो मास्क लेके आए हैं। मतलब पहला वाला मास्क ऐसा था कि आप खरीद के रोड पे घूम सकते हो, लेकिन ये तो कहाँ से ही खरीदोगे? ये तो ऐसा लग रहा है कि बोरी को पहन लिया और बोरी में कहीं कहीं जला दिया है, मोम पिघला के और आपका मास्क बन गया। बट जो भी अच्छा हुआ, मैंने फास्ट लेन देख ली। कहीं पता चला डायरेक्ट रेसलमेनिया में आता और मुझे पता चलता कि फींड आ चुके तो वो थोड़ा ज़्यादा बुरा होता। तो सही टाइम पे रिटर्न किया है मैंने भी डब्ल्यू देखने में। और जो मेरे को लग रहा था कि रेसलमेनिया थर्टी सिक्स उतनी बढ़िया नहीं होगी, अभी अभी थोड़ा मेरे को फील आ रहा है। ऐसा लग रहा है कि हाँ रेसलमेनिया हो जाएगी बढ़िया। जब मैंने इतने दिन देखनी छोड़ दी थी और उसके बावजूद भी मेरे को ऐसा लग रहा है तो पॉसिबल है कि WrestleMania thirty seven is going to be better than WrestleMania twenty seven at least. मतलब अगर बियांका और साशा का मेन इवेंट हो जाए तो तो ओहो, फिर तो चार चाँद लग जाएँगे। मतलब सोने पे सुहागा। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? इसीलिए बोल रहा हूँ, देखो यार हर कोई खुश रहना चाहिए। अब खामखा सोशल मीडिया पे लोग लड़ते रहेंगे, फिर लोगों का मूड खराब होगा, फिर लोगों का मूड खराब होगा, फिर उनका काम करने में मन नहीं करेगा। ऐसे करते करते ये चैन बहुत लंबी जाएगी, तो उससे अच्छा है कि मेन इवेंट दे दो यार, खामखा रोएँगे वो बेचारे, हम सह लेंगे थोड़ा, क्या हो गया। But anyways that's it for this video. And इस दौरान मैंने क्या कुछ मिस किया कोई स्पेशल, कमेंट्स में लिख कर बताओ। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। हाँ कर लो सब्सक्राइब, क्योंकि री अपलोड की बारिश करता रहता हूँ ना मैं।
तेरे व्यूज बहुत कम हैं, मैं जानता हूँ ब्रो, ये दुनिया मतलबी, मैं जानता हूँ ब्रो, मंजिल बहुत दूर है, मैं जानता हूँ ब्रो, तुझे अकेले ही चलना है, मैं जानता हूँ ब्रो, तेरे व्यूज बहुत कम हैं, मैं जानता हूँ ब्रो, ये दुनिया मतलबी, मैं जानता हूँ ब्रो, मंजिल बहुत दूर है, मैं जानता हूँ ब्रो, तुझे अकेले ही चलना है, मैं जानता हूँ ब्रो।